RTD और thermocouple का क्या working principle है? दोस्तों, RTD और thermocouple दोनों ही अलग अलग प्रिंसिपल पर काम करते हैं। RTD का पूरा नाम है रेजिस्टेंस टेम्परेचर डिटेक्टर और ये इस प्रिंसिपल पर काम करता है कि किसी मेटल वायर का टेम्परेचर चेंज होने पर उस मेटल वायर का रेजिस्टेंस भी चेंज हो जाता है। वायर के रेजिस्टेंस में होने वाला चेंज उसके टेम्परेचर में होने वाले चेंज के प्रोपोर्शनल होता है। जबकि thermocouple सीबेक इफेक्ट पर काम करते हैं, जिनके अनुसार दो डिफरेंट मेटल से बनी मेटल वायर्स को यदि इनके दोनों सिरों पर जोड़ दिया जाए, जैसा कि चित्र में दिखाया है, और अब यदि इन दोनों सिरों को अलग-अलग टेम्परेचर पर रखा जाए, यानी एक जंक्शन को हॉट जंक्शन और एक जंक्शन को कोल्ड जंक्शन बना दें, तो इन दोनों जंक्शन के बीच वोल्टेज जनरेट हो जाता है और ये वोल्टेज दोनों जंक्शन के बीच टेम्परेचर डिफरेंस के प्रोपोर्शनल होता है। दोस्तों, RTD और thermocouple के ऊपर हमने एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
अगला क्वेश्चन है what is pressure and its type, यानी कि Pressure क्या होता है और ये कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों आपको बता दें, पर यूनिट एरिया पर लगने वाले फोर्स को Pressure कहते हैं। इसको एक एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। मान लीजिए एक सेंटीमीटर बाय एक सेंटीमीटर का एक एरिया है और उस पर दो किलोग्राम का फोर्स लग रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इस एरिया पर टू किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर का Pressure लग रहा है। उम्मीद है कि आपको Pressure समझ आ गया होगा। तो Pressure की दूसरी units PSI, bar, pascal, mmH2O हो सकती हैं। और दोस्तों Pressure तीन प्रकार के हो सकते हैं, गेज Pressure, एब्सोल्यूट Pressure और डिफरेंशियल Pressure. दोस्तों
क्वेश्चन है कि कौन सा Flow Meter Non-Conductive Fluid के लिए सुटेबल नहीं है। Electromagnetic Flow Meter एक ऐसा Flow Meter है जिसे Non-Conductive Fluid के लिए यूज नहीं किया जा सकता। ये Flow Meter केवल कंडक्टिव फ्लूइड के फ्लो मेजरमेंट के लिए यूज किया जा सकता है। Electromagnetic Flow Meter के अंदर एक कॉइल होती है जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट करती है। जब इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड से कोई कंडक्टिव फ्लूइड यानी प्रोसेस मीडिया पास होता है तो इस फ्लूइड के अक्रॉस एक ईएमएफ जनरेट हो जाता है। यही electromagnetic Flow Meter का working principle है। यदि प्रोसेस मीडिया Non-Conductive होगा तो इसके अक्रॉस कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जनरेट नहीं होगा।
और Flow Meter फ्लूइड के फ्लो को सेंस नहीं कर पाएगा। अगला क्वेश्चन है, what are smart transmitters? Smart transmitters में स्मार्ट का मतलब है S for single, M for module, A for auto, R for ranging and T for transmitter. दोस्तों, स्मार्ट ट्रांसमीटर के अंदर माइक्रो प्रोसेसर लगा होता है और इनमें इनबिल्ट मेमोरी होती है, जिनमें ये प्रोसेस वैल्यू और ट्रांसमीटर की सेटिंग्स को स्टोर कर सकते हैं। ये ट्रांसमीटर प्रोसेस पैरामीटर से संबंधित विभिन्न प्रकार के कैलकुलेशन कर सकते हैं और इनको डिफरेंट रेंज पर कैलिब्रेट किया जा सकता है। ये ट्रांसमीटर 4 टू 20 मिली एम्पियर के साथ कई दूसरे कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल जैसे HART, foundation field bus, Profinet, R S four eight five आदि को भी सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, स्मार्ट ट्रांसमीटर के ऊपर हमने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, what is difference between PLC and DCS, यानी कि DCS और PLC में क्या डिफरेंस है। तो दोस्तों आपको बता दें, PLC यानी कि प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर और DCS यानी कि डिस्ट्रीब्यूटेड कंट्रोल सिस्टम, दोनों ही इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन में वाइडली यूज किए जाते हैं। दोस्तों PLC का इस्तेमाल किसी इंडिविजुअल प्रोसेस, मशीन या किसी छोटे प्लांट के कंट्रोल के लिए किया जाता है, जबकि DCS कई पावरफुल PLCs और सर्वर्स का एक ग्रुप होता है। DCS किसी बड़े मैन्युफैक्चरिंग प्लांट को अकेला ही कंट्रोल कर सकता है। दोस्तों किसी प्लांट की वेरियस प्रोसेस को एक सिंगल DCS के द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है। तो हम ये कह सकते हैं कि DCS का कंट्रोल पूरे प्लांट में डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, इसीलिए इसे DCS कहते हैं।
क्वेश्चन है कि Flow Meter के upstream और downstream में straight run क्यों लगाते हैं? दोस्तों, Flow Meter के upstream और downstream में यानी Flow Meter के पहले और Flow Meter के बाद straight run की आवश्यकता होती है। straight run का मतलब है पाइप की वो स्ट्रेट लेंथ। इस स्ट्रेट लेंथ पाइप में कोई भी बेंड, एल्बो, टी आदि नहीं होना चाहिए। ये पाइप एकदम स्ट्रेट होना चाहिए और इस straight run पाइप में कोई भी वाल्व, इंस्ट्रूमेंट आदि नहीं लगा होना चाहिए।
straight run लगाने से जो लाभ होते हैं वो हैं रिड्यूसिंग टर्बुलेंस एंड डिस्टर्बेंस। यदि फ्लो हो रहे पाइप में कोई फ्लो टर्बुलेंस या फ्लो डिस्टर्बेंस हो तो वो straight run लगाने से मिनिमाइज हो जाती है। दूसरा है flow profile development. Straight run pipe के कारण पाइप में हो रहे फ्लूइड का फ्लो प्रोफाइल डेवलप हो जाता है और Flow Meter फ्लो को एक्यूरेटली मेजर कर पाता है। अगला क्वेश्चन है व्हाट इज HART protocol. दोस्तों, हार्ट का पूरा नाम है हाईवे एड्रेसेबल रिमोट ट्रांसड्यूसर। ये एक ओपन स्टैंडर्ड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है। हार्ट एक हाइब्रिड कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है क्योंकि ये protocol 4 to 20 milli ampere current loop पर स्मार्ट डिवाइसेस और कंट्रोलर के बीच डिजिटल सिग्नल को एक्सचेंज कर सकता है। हार्ट करंट लूप के लिए यूज की जाने वाली वायर्स पर डिजिटल इंफॉर्मेशन एक्सचेंज कर सकता है, इसीलिए ये बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव है। हार्ट इनेबल डिवाइस को हार्ट कम्युनिकेटर का इस्तेमाल करके रिमोटली कॉन्फ़िगर किया जा सकता है। क्वेश्चन है, instrumentation में कितने प्रकार के केबल होते हैं? दोस्तों, instrumentation में यूज़ की जाने वाली cables को ब्रॉडली तीन तरह के से कैटेगराइज किया जा सकता है: कंट्रोल केबल, सिग्नल केबल और कम्युनिकेशन cables. कंट्रोल केबल की बात करें तो ये केबल कंट्रोल सिग्नल कैरी करने के लिए यूज़ की जाती हैं। ये cables switches, on off valve, solenoid valves, pumps आदि के डिजिटल सिग्नल कैरी करती हैं और ये cables जनरली कोर cables होती हैं, जैसे कि 2 core, 3 core, 7 core, 12 core आदि। सिग्नल केबल की बात करें तो इनका इस्तेमाल एनालॉग सिग्नल्स जैसे कि 4 टू 20 मिली एम्पेयर RTD या thermocouple सिग्नल्स कैरी करने के लिए किया जाता है। ये cables पेयर cables या ट्रायड cables हो सकते हैं। सिग्नल cables हमेशा शील्डेड cables होते हैं। और जबकि कम्युनिकेशन केबल की बात करें तो कम्युनिकेशन केबल का यूज़ कम्युनिकेशन सिग्नल या डाटा सिग्नल कैरी करने के लिए किया जाता है। ये cables कई तरह के हो सकते हैं, जैसे कि ethernet cable, PROFINET cable, coaxial cable और फाइबर ऑप्टिक केबल आदि। और जबकि कम्युनिकेशन केबल की बात करें तो कम्युनिकेशन केबल का यूज़ कम्युनिकेशन सिग्नल या डाटा सिग्नल कैरी करने के लिए किया जाता है। ये cables कई तरह के हो सकते हैं, जैसे कि ethernet cable, PROFINET cable, coaxial cable और फाइबर ऑप्टिक केबल आदि।
अगला क्वेश्चन है कि electromagnetic Flow Meter का क्या working principle है। दोस्तों, electromagnetic Flow Meter फैराडे के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के आधार पर काम करता है, जिसके अनुसार यदि किसी मैग्नेटिक फील्ड में किसी कंडक्टर को मूव किया जाए तो उस कंडक्टर में एक ईएमएफ यानी वोल्टेज जनरेट हो जाता है और ये ईएमएफ कंडक्टर की वेलोसिटी यानी स्पीड के प्रोपोर्शनल होता है। Electromagnetic Flow Meter की वर्किंग को समझने के लिए इस चित्र को ध्यान से देखिए। इसमें electromagnetic Flow Meter की वर्किंग को समझाया गया है। इसमें एक पाइप P दिखाया गया है जिसमें कोई फ्लूइड फ्लो कर रहा है जिसकी वेलोसिटी v है। पाइप के दोनों ओर एक कॉइल C लगी है जिसे एक्सटर्नल एक्साइटेशन करंट दिया जाता है, जिससे पाइप में एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड B पैदा हो जाता है। जब इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड B से कोई कंडक्टिव फ्लूइड जो कि कंडक्टर का काम करता है वो पास होता है तो इस कंडक्टिव फ्लूइड के अक्रॉस एक ईएमएफ जनरेट हो जाता है, जिसे सेंसिंग इलेक्ट्रोड्स L1 L2 की सहायता से सेंस कर लिया जाता है। फ्लूइड के अक्रॉस जनरेटेड ईएमएफ फ्लूइड की वेलोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Electromagnetic Flow Meter की वर्किंग को समझने के लिए इस चित्र को ध्यान से देखिए। इसमें electromagnetic Flow Meter की वर्किंग को समझाया गया है। इसमें एक पाइप P दिखाया गया है जिसमें कोई फ्लूइड फ्लो कर रहा है जिसकी वेलोसिटी v है। पाइप के दोनों ओर एक कॉइल C लगी है जिसे एक्सटर्नल एक्साइटेशन करंट दिया जाता है, जिससे पाइप में एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड B पैदा हो जाता है। जब इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड B से कोई कंडक्टिव फ्लूइड जो कि कंडक्टर का काम करता है वो पास होता है तो इस कंडक्टिव फ्लूइड के अक्रॉस एक ईएमएफ जनरेट हो जाता है, जिसे सेंसिंग इलेक्ट्रोड्स L1 L2 की सहायता से सेंस कर लिया जाता है। फ्लूइड के अक्रॉस जनरेटेड ईएमएफ फ्लूइड की वेलोसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है।
तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी Website www.techlearningonline.com पर भी विजिट कर सकते हैं।